राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूँ आपके अपने चैनल Fertilizer Expert में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे एक बहुत ही अच्छे Plant growth Regulator के बारे में। किसान भाइयों, ये सुमिटोमो कंपनी का है taboli, यानी कि सुमिटोमो कंपनी का taboli plant growth regulator. इसके बारे में पूरी जानकारी मैं आप ए टू जेड आपको देने वाला हूं। यदि आप इसका उपयोग करते हैं तो इसकी क्या कीमत होगी, इसकी क्या डोज होगी, इसके क्या फ़ायदे होंगे और इसे आप किस तरीके से खरीद सकते हैं, सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं और किन किन फसलों पर आप इसका उपयोग कर सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा। तो वीडियो को आप पूरा देखें, तभी आप एक सही और अच्छी जानकारी किसान भाइयों ले पाएंगे। किसान भाइयों, ये एक pgr Tonic है। इसके अंदर जो हमारे टेक्निकल दिया हुआ है, इसके अंदर टेक्निकल है paclobutrazole 40% एस सी फॉर्म में। एस सी फॉर्म में होने की वजह से किसान भाइयों, ये आपकी फसलों पर लंबे समय तक चिपका रहता है और लंबे समय तक अच्छा रिजल्ट आपकी फसल को ये देता रहता है। किसान भाइयों, ये एक Plant growth Regulator है, यानी कि इसे आप एक pgr Tonic के नाम से भी जान सकते हैं। यानी कि यदि आपको कोई pgr Tonic चाहिए तो आप taboli का उपयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, ये pgr Tonic के साथ साथ एक फंगिसाइड के रूप में भी कार्य करता है। किसान भाई, यदि आप इसका उपयोग अपनी फसलों के ऊपर करते हैं तो ये आपकी फसल की जो हाइट होती है, जो फसल की जो बढ़वार होती है, उस बढ़वार को रोक देता है और उस बढ़वार को रोकने के बाद जो आपकी फसल के ऊपर फल और फूल बनते हैं उन्हें बढ़ाने में ज़्यादा मदद करता है। यानी कि यदि आप इसका उपयोग कर लेते हैं, अनचाही जो ग्रोथ आपकी फसल की होती है उस ग्रोथ को ये रोक देता है और उस सारी ताकत को ये आपकी फसल के ऊपर फल और फूलों को बनाने में लगा देता है। अगर मान लीजिए गेहूं की फसल है या फिर धान की फसल है, उस पर आप इसका उपयोग करते हैं तो किसान भाई, जो आपकी धान की फसल की अनचाही ग्रोथ हो रही होती है, जो इसकी बढ़वार हो रही होती है, उस बढ़वार को ये रोक देगा और जो उसके अंदर दाने बनेंगे उन दानों को बढ़ाने में ये मदद करेगा। यानी कि कुल मिलाकर इसका कहना यह है कि जिस फसल पर भी आप इसका उपयोग करेंगे उस फसल की बढ़वार को रोक करके उस फसल पर जितने भी फल और फूल और जो दाने बन रहे हैं उन्हें बढ़ाने में ये मदद करेगा। इसके उपयोग करने के बाद आपकी फसल जो है लगातार हरी भरी बनी रहती है और आपकी फसल की जो फल और फूलों की संख्या होती है इन्हें बढ़ाने में ये बहुत ज़्यादा मदद आपकी करता रहता है। अब बात करते हैं आप इसका उपयोग अपनी किन किन फसलों पर कर सकते हैं। तो आप इसका उपयोग आलू, लहसुन, प्याज, भिंडी, खीरा, अदरक, मूंगफली, सोयाबीन, आम, अनार, अंगूर, कपास, इनके अलावा हमारी जितनी भी फल वर्गीय सब्जियां, फल वर्गीय पौधे बचते हैं या जितनी भी सब्जियां बचती हैं उन सभी पर भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अब किसानों ये बात कर लेते हैं इसकी डोज की कि आपको इसकी कितनी डोज अपनी फसलों में लेनी चाहिए। तो आप अपनी फसलों के अंदर इसकी जो डोज है वो 40 से लेके 50 एम एल प्रति 150 लीटर पानी के अंदर मिक्स करके आप अपनी फसलों पर इसका उपयोग कर सकते हैं। यदि एकड़ की बात की जाए तो लगभग 40 से लेके 50 एम एल आपको taboli लेना है और इसे लगभग 150 से लेके 170 लीटर पानी के अंदर मिक्स करके आप अपनी फसलों पर इसका स्प्रे कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे रिजल्ट ये आपको निकाल करके दे पाएगा। यदि आप इसका उपयोग अपनी फसलों के ऊपर करते हैं तो जो आपकी फसलों के ऊपर फल और फूल बार बार टूट टूट कर नीचे गिरते हैं उन्हें झड़ने से रोकने में भी ये काफ़ी ज़्यादा मदद किसान भाइयों आपकी करेगा।
बात करते हैं किसान भाइयों किस समय पर आपको इसका स्प्रे अपनी फसलों पर करना चाहिए। तो किसान भाइयों जिस समय पर जो आपकी फसलें हैं, मान लीजिए फल और फूलों वाली सब्जी, तो जिस समय पर आपकी फसलों के ऊपर हल्के हल्के फूल और फल बनने शुरू हो जाते हैं, यानी कि पाँच से लेके दस परसेंट जिस समय पर आपके फल और फूल बन जाते हैं, उस समय पर यदि आप इसका स्प्रे करते हैं तो बहुत अच्छे परिणाम, बहुत अच्छे रिजल्ट आपको निकाल करके दे सकता है। अब किसानों में बात कर लेते हैं इसकी कीमत की, तो इसका जो 30 एमएल का आपको पैक मिलेगा वो लगभग तीन सौ रुपये के आसपास देखने को मिल जाता है। बात कर लेता हूँ जैसे आपकी आलू की फसल है या फिर और भी कंदवर्गीय आपकी फसलें होती है, उन पर यदि आपको इसका उपयोग करना है तो जिस समय पर ये आपकी फसलें 50 से 60 परसेंट तक अपनी ग्रोथ कर चुकी होती हैं, उस समय पर आपको इसका उपयोग कर, कर लेना चाहिए। तो इस तरीके से आप सुमिटोमो कंपनी के टबोली का उपयोग कर सकते हैं और अपनी फसलों से एक अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकते हैं।